कोरोना वाइरस संक्रमन के संबंद में प्रदेश की सिती इस प्रकार है। विगत 24 घंटों में संक्रमन के 18,554 नए मामले सामने आये हैं। इसी अवदी में उपचारित होकर डिस्चार्ज होने वालों की संख्या 19,328 है। इस समय प्रदेश में एक्टिव इंफेक्शन के कुल 97,329 मामले हैं। जिनमें से 94,529 इस समय होम आइसोलेशन में हैं। और कुछ मरीज असाइनमेंट की प्रक्रिया में हैं। अस्पतालों में 1300 से कुछ ज़्यादा मरीज इस समय भरती हैं। तो इस बार हमने यह देखा है इस वेव में की हॉस्पिटलाईएशन बहुत ही कम हो रहा है। और यह एक परसेंट से दो परसेंट के बीच ही रह रहा है एक्टिव केसिस का। विगत 24 घंटों में कोविट संक्रमिन व्यक्तियों में से 10 लोगों की मृत्य हुई है। और पॉजिटिविटी की दर इस समय 7.5 प्रतिशत के आसपास चल रही है। कल 2,47,845 सेंपल्स की जाच हुई और अब तक कुल मिलाकर 9,72,212 सेंपल्स की जाच की जाच चुकी है। कल RTPCR की जाचों के लिए प्रयोक्षालाओं को 1,26,953 सेंपल्स भेजे गए। कोविट टीका करण का कारे बहुत ही तेजगती से चल रहा है और उत्तरप्रदेश 24 करोड से अधिक दोज देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। कल दिनांक 19 जनवरी को प्रदेश में 26,35,029 डोजेज अड्मिनिस्टर की गई। जिनमें से 3,77,075 डोजेज 15 से 18 साल के बच्चों को लगाई गई। जहां तक 18 साल से उपर के आई वर्क का प्रश्न है अब तक 14,13,20,582 लोगों ने वैक्सीन की पहली डोज ले ली है जो कुल अनवानित जनसंख्या का इस कोहोर्ट का 95,86 प्रदिशत है 95,86 परसेंट। इनमें से 9,14,90,749 वैक्ती वैक्सीन की दूसरी डोज भी ले चुके हैं अर्थात पूर्णता प्रतिरक्षित हो चुके हैं यह कुल अनवानित संख्या का 62,06 प्रदिशत है 15 से 18 साल के आई वर्क के बच्चों में से अब तक 66,86,070 बच्चे वैक्सीन की पहली डोज ले हैं जो लगबग 47,7 प्रतिशत है जहां तक प्रिकॉशन डोज का सवाल है जो हमारे हेल्थ केर वर्कर्स फ्रेंट लाइन वर्कर्स और साट साल से उपर के को मॉर्मिड लोगों को लगाई जा रही है वो भी अब 5,88,149 लोगों ने प्रिकॉशन डोज लगवा लिया है कल तक कुल मिलाकर 24,85,540 डोजेज लगाई जा चुकी थी इस समय संक्रमन काफी तीवर है और कई बड़े शहरों में बहुत ज़्यादा लोग संक्रमित हो रहे हैं तो अपना ख्याल रखिये सावधानी बरतिये भीड़ भाड में न जाईए और ऐसे आयोजन विन न करिए ज साफ करते रहे हैं मुह और नाक को मास्क से ढख कर रखिये और साजवनिक सलों पर लोगों से दूरी बना कर रखिये दोगज की दूरी और मास्क है जरूरी इस मंतर का पालन करेंगे तो संक्रमन से बच सकेंगे और दूसरों को भी बचा सकेंगे और साथी साथ आप संक्रम कराया है अगर उन्हें संक्रमन हुआ भी तो किसी प्रकार की जटिलता देखने को नहीं मिली जब टीका करण नहीं कराते हैं तो फिर उसमें जटिलता के संभावना बनी रहती है अपने बड़े संक्रमन मुक्त रहिए सब परिवार स्वस्त रहिए और प्रसन रहिए